तो हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी? Welcome back to our new video. तो दोस्तों मैं लक्ष्मण चंदा फिर से आ गया हूँ Carsdaddy की नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों आज जैसे कि सैटरडे है और आज हम बात करने वाले हैं कि क्या-क्या हुआ है इस वीक इंडियन कार मार्केट में, कौन सी नई गाड़ी लॉन्च हो रही है, कौन सी नई गाड़ी की टेस्टिंग हुई है, कौन सी गाड़ी ने क्या रेटिंग पाई है उसके सेफ्टी वगैरह में, सब कुछ जानेंगे आज की इस वीडियो में। और एक बहुत बढ़िया न्यूज़, हमारे बहुत जल्दी अब 2000 सब्सक्राइबर होने वाले हैं, फटाफट उसे 2000 कंप्लीट कर दो और ऐसे ही आगे बढ़ते रहेंगे। आप सभी का साथ है, आप सभी का प्यार है, ऐसे ही बढ़ते रहेंगे आगे। बहुत जल्दी इस 2000 को 2 लाख तक पहुंचा दो, ऐसे ही 2 मिलियन तक, जैसे जैसे आपका प्यार मिलता जाएगा। स्टार्ट करते हैं आज की पहली न्यूज से, जो कि है सिट्रोन सी थ्री की तरफ से। सिट्रोन सी थ्री की लाटेन एनकेप में टेस्टिंग हो चुकी है और इस गाड़ी ने वही मतलब एक्सपेक्ट नहीं था इस कार से कि ये ज़ीरो स्टार रेटिंग लेके आएगी। वैसे लाटेन एनकैप में बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस होती है, बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है गाड़ी को अपना क्रैश टेस्ट पास करने में, जिसमें उसने ज़ीरो स्टार रेटिंग पास की है। और यही अगर इसकी तरफ ग्लोबल एनकैप होता तो उसमें कहीं ना कहीं ये गाड़ी 2 के आसपास आ जाती। अब ये गाड़ी भी स्विफ्ट और एस्प्रेसो वाली लाइन में आ गई, जहां पे इस गाड़ी को सिर्फ ज़ीरो स्टार रेटिंग मिली है। वैसे यार ये रियली काफ़ी एक्सपेक्ट नहीं था। जो इसका वेरिएंट गया और टेस्टिंग के लिए, उसमें सिर्फ आपको A B S, E B D और 2 एयरबैग देखने को मिलते थे। इतना ज़्यादा खर्चा करने के बावजूद भी ये गाड़ी ज़ीरो स्टार रेटिंग लाई है। चलो कोई नहीं, देखेंगे जब इसकी ग्लोबल एनकैप की बारी आएगी कि उसमें ये क्या गुल खिलाती है। खैर आगे बढ़ते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। तो अगली न्यूज़ आती है महिंद्रा की तरफ से। महिंद्रा अपनी X U V seven hundred E V कह लो या फिर X U V E eight कह लो, उसकी टेस्टिंग कर रहा है और बहुत जल्दी ये गाड़ी आपको इंडियन कार मार्केट में देखने को मिल जाएगी। इस गाड़ी के जो लुक्स वगैरह हैं एक्स यू वी सेवन हंड्रेड से काफ़ी हद तक मिलते जुलते हैं। अगर आप इसका फ्रंट देखेंगे तो फ्रंट काफ़ी ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक आपको देखने को मिलेगा। डी आर एल्स की बात करूँ तो आपको कनेक्टेड डी आर एल्स देखने को मिल जाएंगे और काफ़ी ज़्यादा स्पॉटी लुक दे रहे हैं इसके डी आर एल्स। साइड में देख सकते हैं ये ट्राई एरो की शेप दे रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहे हैं इस पे। एक चीज़ अगर आप ध्यान देंगे तो यहाँ पे आपको कॉपर का वो देखने को मिलेगा लोगो, जैसा कि आपको महिंद्रा की बाकी सब ईवी कार्स में भी देखने को मिलता है, जैसे कि एक्स यू वी फोर हंड्रेड। वैसे मुझे जहाँ तक लग रहा है इस गाड़ी का नाम एक्स यू वी एट हंड्रेड रखा जाएगा, क्योंकि जो महिंद्रा की ईवी कार्स हैं वो ऐसे आने वाली हैं X U V four hundred, X U V eight hundred.
और जो इसकी डीजल और पेट्रोल इंजन की कार है वो आपको देखने को मिलेगी X U V three hundred, X U V seven hundred या सेवन डबल ओ या फाइव हंड्रेड जो अपकमिंग अब आपको देखने को मिलेगी इंडियन कार मार्केट के अंदर। एक्स यू वी फाइव हंड्रेड से याद आया मेरे को कि अगली न्यूज़ जो है वो महिंद्रा की ही न्यूज़ है एक्स यू वी फाइव हंड्रेड से रिलेटेड। जैसे कि टाटा की एक न्यू कार आ रही है कूपे सेगमेंट में कर्व, उसकी टेस्टिंग वगैरह स्टार्ट हो गई है लास्ट मंथ, और उसी को देखते हुए महिंद्रा बिल्कुल उसको टक्कर देने के लिए एक्स यू वी फाइव हंड्रेड को कूपे में लॉन्च करने वाला है और इसकी टेस्टिंग भी स्टार्ट हो चुकी है। उसके स्पाई शॉट वगैरह आपकी स्क्रीन पे आ रहे होंगे, देख सकते हैं उसको वैसे ही छुपाने के लिए जैसे टाटा ने किया है, डब्बे डब्बे से लगा दिए, पीछे से पता ना लगे कि ये कूपे सेगमेंट है, वैसे ही महिंद्रा ने भी टेस्टिंग शुरू कर दी है एक्स यू वी फाइव हंड्रेड की। डब्बे वगैरह लगा दिए हैं, पीछे से किसी को पता ना लगे कि ये सेवन हंड्रेड है या फिर कोई और गाड़ी है। खैर अब हम इतने भी पागल थोड़ी ना है जो आप डब्बे लगा दोगे ऊपर और हमें पता नहीं लगेगा कि ये कूपे है या नहीं है। शेप छुपा रहे हो ठीक है, बट थोड़ा ढंग से छुपाओ कि लगे हाँ यार नहीं हो रहा, मतलब कूपे की टेस्टिंग नहीं हो रही, कोई और नॉर्मल कार की टेस्टिंग वगैरह हो रही है, ऐसे जनता पागल थोड़ी ना। खैर इस न्यूज़ से हमें पता लगता है कि जो इंडियंस कार मार्केट है उसमें जो ये इंडियन कंपनीज हैं आपस में ही अपना अलग सा सेगमेंट निकाल रही हैं, आपस में ही कंपटीशन देने को तैयार है। मतलब पूरे इंडियन कार मार्केट में इन्होंने अलग सी ही अपनी इमेज छपाई हुई है कि हाँ हम तो भैया एसयूवी पे राज करेंगे, एसयूवी हमारे ही कंट्रोल में है, ह्युंडई मारुति वगैरह इन सब की क्या औकात है हमारे सामने। एक्स यू वी सेवन हंड्रेड का रिवाइवल safari आपको देखने को मिल जाता है, एक्स यू वी थ्री हंड्रेड का रिवाइवल आपको नेक्सॉन देखने को मिल जाती है, और स्कॉर्पियो का रिवाइवल harrier को ले लो, मतलब आपको सेम ही सेगमेंट देखने को मिल जाते हैं दोनों जगह। बस ये फ़र्क आ जाता है कि फोर बाय फोर अभी अवेलेबल नहीं है टाटा के पास। और इस बात से मेरे को याद आया, अगली न्यूज़ स्टार्ट करते हैं टाटा की तरफ से। टाटा अपना four by four engine launch करने वाला है इंडियन कार मार्केट में बहुत जल्द, जो अब आपको अपकमिंग tata safari में देखने को मिल जाएगा। tata safari और harrier दोनों की ही टेस्टिंग चल रही है इंडियन कार मार्केट में। अब जब दोनों की टेस्टिंग चल रही है और साथ ही साथ फोर बाय फोर ऑप्शन लाना ही है, तो टाटा इन्हीं दोनों गाड़ियों से शुरू करेगा कि फोर बाय फोर मैं सबसे पहले इन्हीं दोनों गाड़ियों में डालूं। अब safari की बात हुई है तो safari के हमारे पास कई सारे लीक आए हैं जिसमें इसके इंटीरियर कम्प्लीटली विजिबल हो रहे हैं, जहां पे आपको फोर स्कोप स्टीयरिंग व्हील देखने को मिल जाएगा with new logo of Tata in between the steering wheel and बिल्कुल नया सा आपको स्टीयरिंग व्हील देखने को मिलेगा। बीच में जो हॉर्न का साइन वगैरह है जहां से आप हॉर्न प्रेस करते हैं वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा ग्लॉसी सी फिनिशिंग दे रहा है। उसके अलावा अगर आप इसका स्टीयरिंग व्हील का देखेंगे तो नक्षत्र वगैरह जो है, इसका स्ट्रक्चर वगैरह कहीं ना कहीं डिफेंडर जैसा लग रहा है देखने में। उसके अलावा स्टीयरिंग व्हील के जस्ट पीछे आप देखेंगे एज यूजुअल जैसे हर गाड़ी में आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है, वैसे ही इस गाड़ी में भी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आ जाएगा। साथ ही साथ आपको इसमें अब 12 इंचेस का new touch screen infotainment system देखने को मिलेगा, जो देखने में काफ़ी ज़्यादा थिनेस्ट लग रहा है और काफ़ी ज़्यादा कूल सा लग रहा है। देखने में एक नई सी लुक दे रहे हैं इंटीरियर को। उसके अलावा डैशबोर्ड भी देखेंगे तो आपको जगह-जगह कहीं ना कहीं लेदर की फिनिशिंग देखने को मिलेगी, जो कि एक प्रीमियम एसयूवी वाली फील दे रहा है। मतलब आप ये कह सकते हो कि आपको मिनी रेंज रोवर या फिर मिनी लैंड रोवर देखने को मिल रही है टाटा की तरफ से। वैसे सेगमेंट वगैरह तो कहीं ना कहीं उसी पे ही बेस्ड है, तो इंटीरियर भी क्यों ना वैसा ही बनाया जाए, यही सोच के टाटा इसमें अपने चेंजेस इम्प्लीमेंट कर रहा है। और एक नज़र गियर नॉब पे डालो, गियर नॉब तो भाई साहब पता नहीं इतनी बार चेंज हो चुका है, अब हमें फिर से एक नया गियर बॉक्स देखने को मिल रहा है। आपने मेरी पिछली वीडियोस में देखा होगा कभी इसकी टेस्टिंग हो रही थी पुराने वाले गियर नॉब से, फिर इन्होंने थोड़ा ग्रेड अप किया, अब रेंज रोवर वगैरह जैसा गियर नॉब रखना शुरू कर दिया। उसके अलावा अब आप देखेंगे तो ये आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया सा लग रहा है, स्पोर्टी स्पोर्टी सा लग रहा है और मेरे ख्याल से यही अब फाइनल है, इसके बाद क्या ही चेंज करेंगे। और इसकी फिनिशिंग वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा प्यारी लग रही है देखने में। उसके अलावा अगर आप ये नोब देखेंगे तो ये आपको ईवी मैक्स की याद दिलाएगा, जो नेक्सॉन की ईवी मैक्स आती है उसमें भी आपको ऐसा ही गियर नॉब देखने को मिलता है, या मोड नॉब लगा लो, क्योंकि इस गाड़ी में गियर लीवर तो आपको मिल ही रहा है। वो ईवी मैक्स थी तो उसमें गियर नॉब आपको देखने को मिलता था, वैसे गियर लीवर नहीं आता था। तो इस गाड़ी में वो काम एक मोड की तरह ये करेगा, मतलब इस नॉब को आप अगर रोटेट करेंगे तो आपको मोड्स वगैरह देखने को मिलेंगे, जैसे कि स्पोर्ट्स मोड हो गया, इको मोड हो गया, स्नो मड वगैरह आपको देखने को मिलेगा। और इसके बीच में जो डिस्प्ले आती है ना वो काफ़ी ज़्यादा प्यारी लगती है। जैसे आप अगर इको से स्पोर्ट में करते हैं तो वो रेड रेड वाला एनिमेशन काफ़ी ज़्यादा देखने में बढ़िया लगता है। फोर बाय फोर में करेंगे तो और एनिमेशन, तो मतलब एक अट्रैक्टिव सी फीलिंग आती है, वो मिल जाएगी आपको इस गाड़ी में। बाकी पैनोरामिक सनरूफ वगैरह जैसे फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे ही इस गाड़ी के अंदर। तो अभी तक हमारे पास tata safari को लेकर इतनी ही न्यूज़ आई है। आगे बढ़ते हैं, अगली न्यूज़ आती है hyundai की तरफ से।
यार Hyundai ने तो सीरियसली तबाही मचा दी है। मतलब चाहती क्या है, सीधा सीधा बोल दो ना कि अपनी डिफेंडर उठा के इंडियन कार मार्केट से बाहर कर दो, मेरे को अपनी सेंटाफी लॉन्च करनी है इंडियन कार मार्केट में। अब आप कहोगे सेंटाफी क्या बोल रहा हूँ, अरे हाँ यार क्या बताऊँ, अब सेंटाफी आपको देखने को मिलेगी डिफेंडर के रूप में। मतलब शरीफों वाली गाड़ी को क्या गैंगस्टर वाली लुक दी है इन्होंने, और प्रॉपर डिफेंडर भी नहीं, एक चाइनीज कॉपी होती है ना डिफेंडर की, वैसे आपको देखने को मिलेगी कि मतलब दो डब्बे उठाए और लगा दिए, एक डब्बा आगे और एक डब्बा पीछे की तरफ जो कि लंबा खिंचता जा रहा है, ऐसी आपको लुक देखने को मिलेगी। और बैक साइड बताऊं तो इसकी कम्प्लीटली माचिस की डब्बी जैसी लग रही है। और इस गाड़ी की प्राइसिंग लगभग लगभग कहीं ना कहीं आपको 40-45 लाख के आसपास देखने को मिलेगी। मतलब जहां एक इंसान सोचता है कि मैं डिफेंडर लूं, दो ढाई करोड़ की गाड़ी हो, मज़ेदार हो, डिफेंडर 130, रामदेव बाबा जी ने भी लिया है उत्तराखंड की पहली डिफेंडर 130, वहां पे अब आपको 40-45 लाख की डिफेंडर देखने को मिल जाएगी। तो कैसा लगेगा, आप कौन सी गाड़ी की तरफ जाओगे, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो ये थी दोस्तों वो कंप्लीट इस वीक की न्यूज़। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, साथ ही साथ चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं इसी के साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye, be safe and drive safe.